महज 16 गेंदों में 5 विकेट लेकर मोहम्मद सिराज ने बता दिया कि उनके पास मियां भाई की डेयरिंग भी है और मियां भाई वाला दिमाग भी है। और उसके बाद अगर पूरे मैच की बात की जाए तो मोहम्मद सिराज ने 6 विकेट लिए, हार्दिक पंड्या ने 3 विकेट लिया, जसप्रीत बुमराह ने 1 विकेट लिया। और हमको तो लगता है कि अगर श्रीलंका आज 20 बल्लेबाजों के साथ भी खेल रही होती तो मुश्किल से 100 रन बना पाती। श्रीलंका 50 रन पर ऑल आउट हो जाती है। और आप समझिएगा, मोहम्मद सिराज के डेयरिंग का जिक्र आज पूरे भारत में हो रहा है। लोग बाग कह रहे हैं कि अगर सिराज की जगह पर आज कोई भी गेंदबाज होता तो उतना नहीं चल पाता, क्योंकि मियां भाई की डेयरिंग तो मोहम्मद सिराज में ही है। लोग बाग तो ये भी कह रहे हैं कि अगर श्रीलंका के बजाय सामने वाली टीम आज पाकिस्तान होती तब भारतीयों के कलेजे में ठंडक पड़ जाती और लगता कि जिस पाकिस्तान ने एक वक्त हमको रौंदा था उसका ऐसा बदला लेते कि वो लोग भी अपने पूरे जीवन भर इस प्रकरण को याद रखते। एशिया कप का फाइनल मुकाबला और उसके बाद श्रीलंकाई कप्तान कहते हैं कि पिच बहुत अच्छी है, हम बल्लेबाजी करना पसंद करेंगे। रोहित शर्मा कहते हैं बल्लेबाजी तो हमको भी करना था, लेकिन श्रीलंकाई कप्तान टॉस जीतकर बल्लेबाजी चुन चुके थे। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद यह हुआ कि भारतीय गेंदबाज अपने हाथ में गेंद लेकर जाते हैं श्रीलंकाई बल्लेबाजों के सामने। श्रीलंकाई बल्लेबाज एशिया कप के फाइनल का प्रेशर नहीं झेल पाए। लोग कह रहे हैं मैच देखने का मजा ही खत्म हो गया। बताइए, 50 रन पर कौन टीम भला ऑल आउट होती है? लेकिन मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पंड्या, मात्र इन 3 पेसरों ने यह बता दिया कि देखिए आज हमारा दिन है और आज आप श्रीलंका के तरफ से 20-25 बल्लेबाज खिलवा लीजिए, हम फिर भी आपको 11 लोगों की टीम ही हराने का मादा रखते हैं। मैच की शुरुआत होती है, बुमराह साहब पहले ओवर में 1 विकेट लेते हैं और उसके बाद कट टू आपको हम ले चलते हैं चौथे ओवर पर और मोहम्मद सिराज के हाथ में गेंद थी। मोहम्मद सिराज 4 विकेट एक ही ओवर में ले लेते हैं और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया, क्योंकि इससे पहले सिर्फ लसित मलिंगा ने एक ओवर में वनडे क्रिकेट में 4 विकेट लिया था। लसित मलिंगा ने सिर्फ लिया था। अब मोहम्मद सिराज का नाम भी उस श्रेणी में लिया जाएगा। नाम ऐतिहासिक हो गया, नाम स्वर्ण अक्षरों से लिखा गया और हैदराबाद के सिराज ने इस बात का डंका पीट दिया कि सुनिए, हमारे पास मियां भाई की डेयरिंग भी है और मियां भाई वाला दिमाग भी। एशिया कप का मैच देखने का मन नहीं था, हमने सोचा कि चलिए सिराज की डेयरिंग की कहानी सुनाते हैं।
डेयरिंग ऐसी कि देखिए सारी गेंद जो थी वो आउटस्विंग कर रही थी, लेकिन चौथे ओवर में जब गेंद सिराज के पास आई तो वो गेंद इनस्विंग कर गई। बल्लेबाज एकदम से सकते में आ गया और उसको समझ नहीं आया कि हम क्या करें। और पहला विकेट जो सिराज ने चौथे ओवर में लिया था इंडिया का, तो वो दूसरा विकेट था, सिराज का पहला था। उस पर रविंद्र जडेजा ने एकदम शानदार कैच लिया, ऐसा कैच जिसकी कल्पना पाकिस्तान के खिलाड़ी तो कर ही नहीं सकते हैं। सब बार बार मेरे मुंह से पाकिस्तान इसलिए निकल रहा है क्योंकि सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं कि काश आज श्रीलंका की जगह फाइनल मुकाबला पाकिस्तान से होता और जो श्रीलंकाई बल्लेबाजों का हाल भारतीय गेंदबाजों ने किया है वही हाल पाकिस्तान के बल्लेबाजों का कर दिया जाता। सिराज एक ओवर में अपने चौथे ओवर में 4 विकेट लेते हैं और यहीं पर वो नहीं रुकते हैं, महज 16 गेंदों में, पहले 16 गेंदों में वो 5 विकेट ले लेते हैं और कुल मिलाकर सिराज ने 6 विकेट लिया। हार्दिक पंड्या ने 3 विकेट लिया, जसप्रीत बुमराह ने 1 विकेट लिया और श्रीलंका की टीम 50 रन बनाकर पवेलियन की तरफ लौट गई और एशिया कप अब एक तरह से भारत जीत चुका है। चर्चा एशिया कप के भारत के जीतने से ज्यादा मोहम्मद सिराज के डेयरिंग और मोहम्मद सिराज के स्ट्रगल की कहानी की हो रही है। सिराज जिसने यह बता दिया कि अगर मेरा दिन रहेगा तो आपको टिकने नहीं देंगे और आपको इस बात का एहसास करा देंगे कि मियां भाई की डेयरिंग जब लोग कहते हैं तो उसके पीछे की सच्चाई क्या होती है। बाकी हमको पता है कि सारे लोग टीवी से उठ चुके हैं, हमको पता है कि अब मैच में कोई रुचि नहीं है, लेकिन अफसोस इतना हो रहा है कि श्रीलंका के बजाय अगर पाकिस्तान फाइनल में होता तब मजा आता। बाकी आपकी प्रतिक्रिया सिराज जी के लिए क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, फिर जल्दी मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।